ख्वाहिशें कुछ और है, वक्त की चाह कुछ और है। कौन जी सका है जिंदगी अपने मुताबिक, दिल चाहता कुछ और है, होता कुछ और है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 7 दिसंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 7 दिसंबर 2022 है, दिन बुधवार का है। आज के विशेष उपाय में घर में रोज सुबह शाम दीपक जलाने की परंपरा क्यों है, फायदा क्या मिलता है, ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। ये आज सेकंड पार्ट में हम डिवाइड करके बात करने वाले हैं। लाइफस्टाइल सीरीज में काफी चीजों पर हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले हमने बात शुरू की थी मेडिटेशन से, फिर हमने बात की थी मेंटली फिट बनने की, उसके बाद में हमने बात की थी कि कौन से पौधे आपके घर में लगने से आपको बनाते हैं भाग्यशाली। अब बात हो रही है शाम के समय में जो दीपक प्रज्वलित करते हैं उसके पीछे की धारणा क्या है। पंचांग की बात करते हैं संवत दो हज़ार उन्यासी यानी कि 2079 का मार्ग शीर्ष शुक्ल पक्ष चल रहा है। चतुर्दशी तिथि रहेगी सुबह के आठ बज के एक मिनट तक, जिसके बाद में पूर्णिमा तिथि आरंभ होगी। कृतिका नक्षत्र रहेगा सुबह के दस बज के चौबीस मिनट तक, जिसके बाद में रोहिणी नक्षत्र आरंभ होगा। वहीं वृषभ राशि का चंद्रमा रहेगा। राहुकाल का समय जिसमें माना जाता है कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता, वो आज के दिन समय रहेगा दोपहर के बारह बजे से लेके डेढ़ बजे तक। और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन रहने वाला है दो बार, सबसे पहले सुबह सात बज के सत्रह मिनट से दस बज के सत्रह मिनट तक और दूसरा पांच बज के सैंतालीस मिनट से सात बज के सत्रह मिनट तक शाम के। दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा में आप यात्रा करेंगे, आपके लिए शुभ साबित होगा। पर पूर्व दिशा में अगर यात्रा करने वाले हैं तो दिशाशूल दोष लगेगा, उसके लिए उड़द का उपयोग करेंगे तो यह दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए एक उपाय सिद्ध है। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आपको संख्यापाश योग, कल्पद्रुम योग, केंद्रुम भंग योग, अधम योग, लक्ष्मी योग, चंद्रमंगल योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिल रहा है। अक्सर देखा गया है कि राजयोग होने के बावजूद इंसान कई बार सही राह पे ना होने के कारण उस राजयोग का फल नहीं भोग पाता। कई बार इंसान मेहनत कर रहा है पर दिशा गलत है, प्रयास पूरे हैं, मेहनत पूरी है, पर फिर भी सक्सेस नहीं देख पाता। सक्सेस मिल भी जाए तो भी सेटिस्फाई नहीं होता। इसका कारण कुंडली नहीं, स्वयं है।
कुंडली देखने पर एक सही ज्योतिषी आपको बता तो सकता है कि कौन सी दिशा में आपके प्रयास आपको फल दिलाएंगे, कौन सा समय आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, पर उसको मानना और ना मानना यह स्वयं पर निर्भर करता है। ऐसे ही जब सक्सेस नहीं मिलती तो क्या करना चाहिए? जैसे कि आप सब जानते हैं, 8 दिसंबर 2022 को 10 महाविद्या में से एक त्रिपुर भैरवी जयंती पर हम आपके लिए कवच निर्माण कर रहे हैं। आपकी कोई समस्या है, कोई कामना पूर्ति है जिसको अब आप पूरा करना चाहते हैं, समस्या का समाधान चाहते हैं, कामनाओं को पूरा करना चाहते हैं, जिंदगी में जो स्ट्रगल है उससे छूटना चाहते हैं, सक्सेस पाना चाहते हैं, तो ऐसे में मेहनत तो पूरी कर लिए हैं, इस नंबर पे संपर्क करना एक बाकी रह रहा है। ये नंबर्स शायद आपका भाग्य बदल ना सके, पर भाग्य के अंदर जो रुका हुआ है वो आप तक जरूर पहुंचा सकते हैं। माध्यम इसमें बनेंगे कवच। ऐसा क्यों? जैसे कि आपने देखा है, वैक्सीन आपको कोरोना से शील्ड करती है, बचाती है, वैसे ही कवच नेगेटिव एनर्जी से, फेलियर से बचाते हैं, बुरी संगति से बचाते हैं। हर चीज का एक पर्पस होता है, एक उद्देश्य होता है। गोली जो आप खाते हैं, यानी कि जो मेडिसिन लेते हैं, उसका उद्देश्य यह है कि आपकी सेहत बेहतर करे। डॉक्टर से मिलने का उद्देश्य यह है बीमारी पता चले। वैसे ही ज्योतिषी से मिलने का उद्देश्य है कि आगे का भविष्य आपको पता चले। कवच का उद्देश्य यह है कि आपकी जिंदगी में जो परिश्रम है, जो मेहनत है, तो उसका अब सफलता आपको प्रदान करे। ये जो साइड में आप नंबर्स देख रहे हैं, सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 7 बजे तक अगर आप इन पे संपर्क करते हैं तो आपकी कोई भी समस्या है उसको सुना जाएगा और उसका समाधान आपको बताया जाएगा। समाधान करना और ना करना यह स्वयं के हाथों में है, पर उसका समाधान क्या है यह सुनना बड़ा जरूरी है। मैं ये नहीं कहता हूं जो समाधान बताते हैं वही कीजिए, मैं ये कहता हूं हर चीज पहले आप देख लीजिए। कहते हैं ना, घड़ी डिटर्जेंट के लिए भी पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। हर चीज के अंदर यही है। लाख ज्योतिषियों को देख लीजिए पहले, अंत में मेरे पास में आइए। मैं ये नहीं कहता हूं कि शुरुआत ही मुझसे कीजिए, आराम से पहले अपनी रिसर्च कीजिए, उसके बाद में जब आपका कहीं पे काम ना बने तो मैं लास्ट रिजॉर्ट हूं। कई बार लोगों से भी ये सुना है कि आपसे मिलने से पहले मैं 20 ज्योतिषियों से मिल चुका हूं, अंत में जाकर के अब एक ऐसा ज्योतिषी मिला है जिसने लिख करके कुछ दिया है। जो बोल रहा है, जो हकीकत है, सिर्फ मीठी मीठी बातें नहीं कर रहा। ये सुन करके एक मन को अच्छा भी लगता है, वहीं पे बुरा भी लगता है।
ऐसा इसकी वजह से, अच्छा इसकी वजह से कि आपको मेरा समाधान देना पसंद आया, आपको सच सुनना पसंद आया, और बुरा इस वजह से लगता है कि 20 ज्योतिषियों को देखने के बाद में, परखने के बाद में, उसके बाद में आपने मेरे बारे में सोचा। पैसा आपका है, कैसे आपको यूटिलाइज करना है वो कोई बता नहीं सकता। बस बात इतनी सी है कि संजोग की बात है, कब कौन आपके सामने आता है और किसका काम कैसे निकल जाता है। कुछ परेशानियां हैं जो सबसे ज्यादा आजकल सुनने को मिलती हैं, उन समस्याओं का समाधान आपको आज बता रहा हूं। सबसे पहले बात आती है लक्ष्मी की। जब लक्ष्मी को पूरे तरीके से अपनी जिंदगी में आप प्राप्त करना चाहते हैं तो सबसे वहां पे पहले बात आती है अष्ट लक्ष्मी कवच की। अष्ट लक्ष्मी यानी कि 8 प्रकार की लक्ष्मी, पैसा, नेम ऑफ फेम, एज, अच्छी उम्र, हेल्थ आपको मिले, अच्छी गाड़ियां मिले, प्रॉपर्टी हो आपके पास में, अच्छी लाइफ पार्टनर हो आपके पास में, संतान जो संस्कारों वाली हो, घर हो, परिवार हो, ये सभी लक्ष्मी के ही रूप हैं। और इन सभी लक्ष्मियों को प्राप्त करने के लिए अष्ट लक्ष्मी कवच धारण करना सबसे बेहतर माना जाता है। फिर बात आती है 10 महाविद्या कवच की। ब्रह्मांड ही समस्त क्रियाकलापों की नियमित और नियंत्रित करने वाली शक्तियां महाविद्या के नाम से जानी जाती हैं। आसुरी और दुष्प्रभावी शक्तियां भी है और ये समय समय पर अपना असर दिखाती हैं। संसार को सुव्यवस्था जो है उसको छिन्न भिन्न करने का काम करती हैं। इन सभी दुष्ट प्रवृत्तियों को निरस्त करने के लिए, नष्ट करने के लिए दैवी शक्ति को स्थापित करना सबसे ज्यादा जरूरी है। और उस समय में बात होती है 10 महाविद्याओं की। 10 महाविद्या की शक्ति से आप भौतिक और आध्यात्मिक दोनों क्षेत्रों में शानदार इफेक्ट्स देख सकते हैं। समस्त ऐश्वर्य और पद प्रतिष्ठा आपके हाथों में हो सकती। अब बात आती है पैसों की, पर पैसे ऐसे जो आगे तक चले, यानी कि आपके बाद में आपके बच्चों के लिए, पोतों के लिए, पड़पोतों के लिए लगातार रहे। तो ऐसे में लक्ष्मी और नवग्रह की कृपा से लक्ष्मी की प्राप्ति तो हो गई, अष्टलक्ष्मी कवच पहन लिया, वहां पे लक्ष्मी प्राप्ति तो हो गई। शास्त्रों में लक्ष्मी साधना के साथ साथ में कुबेर की पूजा का भी वर्णन है। कुबेर लक्ष्मी द्वारा प्रदत्त धन वैभव को अनंत काल तक संरक्षित रखते हैं, सुरक्षित रखते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस प्रकार जल के, वायु के, अग्नि के देवता होते हैं, उसी प्रकार धन धान्य के, वैभव के, यश के अधिष्ठाता कुबेर महाराज हैं। तो ऐसे में धन कुबेर कवच पहनना स्वयं की संपत्ति को पीढ़ियों के लिए संजो करके रखने का काम यहां पे करता है। फिर बात आती है लक्ष्मी नारायण कवच की। हम सभी लक्ष्मी प्राप्ति भी चाहते हैं, साथ ही अच्छे संस्कार भी चाहते हैं। अक्सर देखा गया है पैसों के साथ में बुरी चीजें साथ में आती हैं।
जहाँ लक्ष्मी की नारायण के साथ में आगमन हो, वहाँ लक्ष्मी सात्विक होती है, शुद्ध होती है, नीतिपूर्ण उपार्जित होती है। वो लक्ष्मी चिरकाल तक स्थायी रहती है, क्योंकि नारायण में ही ऐसे गुण हैं जो चंचल लक्ष्मी को बाँध करके रख सकते हैं। ज्योतिष अनुसार भी भगवान विष्णु बृहस्पति ग्रह के लिए पूज्य है। वहीं बृहस्पति ग्रह गृहस्थ सुख, संतान सुख, सौभाग्य समृद्धि और आध्यात्मिक उन्नति के कारक ग्रह हैं। भौतिक सुख समृद्धि की देवी माता लक्ष्मी को माना जाता है, जो शुक्र ग्रह से संबंधित है। सुख सौभाग्य के साथ में भौतिक समृद्धि संपन्न होनी अनिवार्य है। इसलिए लक्ष्मी नारायण दोनों की शक्तियों का वर्ण एक साथ करना लक्ष्मी नारायण कवच का विशेष अभिप्राय है। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल वापस नहीं आ सकता, बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल जो है वो आपके स्वयं के हाथों में। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा आ चुका है, विपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे आपके लिए 40% सपोर्ट की बन रही है। सेकंड हाउस का चंद्रमा साथ में विपत तारा का साथ, ये आपके नेगेटिविटी को एम्पलीफाई करने का काम करेगा। यहीं पे लालच प्रवृत्ति आपके अंदर बढ़ाएगा, ईर्ष्या भाव उत्पन्न करेगा, लोगों के साथ में डिससेटिस्फैक्शन की सिचुएशन यहाँ पे ज्यादा डेवलप होती नजर आएगी। घर परिवार वालों की मेहनत पर, उनकी हर कोशिश पर आप उंगली उठाते नजर आएँगे। यहीं पे आपकी सेहत के अंदर आँखों को लेकर के परेशानी उत्पन्न होना, डाइजेस्टिव परेशानियाँ यहाँ पे देखना, ये कॉमन आज के दिन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऐसे समय में अपने काम पर फोकस आपको ज्यादा करना चाहिए है। यहीं पे अगर जॉब करते हैं तो अपने आसपास के लोगों पर आपको निगाह रखने की जरूरत है, देखने की जरूरत है कि कहीं कोई आपके अगेंस्ट काम ना कर रहा हो। आपकी मेहनत आप कर रहे हैं और वहीं पे कोई दूसरा इंसान आपकी की हुई मेहनत को बर्बाद करने में लगा हुआ है, तो ऐसे में मेहनत भी आपकी पूरी लगी और उसका श्रेय भी आपको ना मिले, तो ये परेशानी बन सकती है। वहीं जो व्यापारी वर्ग का इंसान है उसके लिए भी आज के दिन ये कहूँगा कि रिस्क ज्यादा है, सोच समझ करके हर कदम आगे बढ़ाना है। आपने किसी को कोई डिलीवरी प्रॉमिस की हुई है, कमिटमेंट दिया हुआ है, आज उस डिलीवरी को टाइम पे ना करने के कारण आपकी नेम पर, आपकी एक्सपर्टीज पर उंगली उठ सकती है। शुभ रंग रहेगा गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। राशि भाव में ही चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव बना रहा है। ऐसे में अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज आना, सेल्फ कॉन्फिडेंस हाई रहना, अपने दिए हुए वर्ड्स पर, अपनी दी हुई जुबान पर सही से वापस काम करना, यहीं अच्छी कमाई कर लेना, घर की सुख सुविधाएं बढ़ाना, घर परिवार का पूरा साथ मिलना, प्रेम मिलना और वहीं उनके लिए कुछ बड़ा ही शानदार आज के दिन करते हुए आप नजर आएंगे। सांसारिक सुख सुविधाएं भी मिलेगी वहीं पे कार्यस्थल पे, चाहे ऑफिस है या आपका फैक्ट्री, वहां पे आज के दिन आपको बहुत ही अप्रिशिएट किया जाएगा, बहुत मान सम्मान आपको दिया जाएगा। शुभ रंग इसमें रहेगा ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 30% यहां पे सपोर्ट की है। ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा यहां पे रुपए पैसों का लॉस देगा, अपने काम के अंदर फोकस नहीं करने देगा। वहीं सेटिस्फैक्शन, चाहे काम से बात करें, स्वयं से बात करें या परिवार से बात करें, आज के दिन आपको नहीं देखने को मिलने वाला। मेंटल टॉर्चर या तो फिर परेशानी ये ज्यादा आज के दिन बढ़ती हुई नजर आएगी। आज नींद पूरी ना होना ये शिकायत भी करते नजर आएंगे, पर 30% जो आपको यहां पे सपोर्ट मिल रहा है वो यही सपोर्ट है कि स्वयं से ना काम करें। आज कलीग्स का साथ, अपने सीनियर्स का साथ, अपने साथ में जो काम करने वाले अपने सबॉर्डिनेट्स जो हैं, स्टाफ जो है, उनका सपोर्ट आज के दिन आपकी नैया को पार लगा सकता है, आपके लॉस होने से बचा सकता है। इस तरफ आज अपने दोस्तों को, अपने कलीग्स को, अपने सीनियर्स को याद जरूर कीजिएगा अगर कोई भी परेशानी सामने आती है तो। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की। 11th हाउस का चंद्रमा है, संपत तारा का साथ भी है, अष्टक वर्ग में भी 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव बनती है। ऐसे में 11th हाउस का चंद्रमा यहां प्रॉपर्टी की बात करें, धन लाभ की बात करें, अच्छी कमाई की बात करें, ये आज के दिन दर्शाता हुआ नजर आने वाला है। घर परिवार के अंदर मांगलिक कार्य की शुरुआत भी हो सकती है। बहुत अच्छे दोस्तों का और परिवार सगे संबंधियों का घर पे आना घर की एनर्जी को बहुत ज्यादा बढ़ा सकता है। ऐसे समय में जो भी इंसान कार्य के लिए बाहर निकल रहा है, अपने काम के लिए बाहर निकल रहा है, खास तौर पे जो भी मार्केटिंग का आदमी है, अकाउंटिंग का आदमी जो कलेक्शन के लिए बाहर निकल रहा है, उसके लिए शानदार दिन रहने वाला है। ओवरऑल दिन काफी ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री रहेगा। ऐसे समय में नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव इंपैक्ट से, नेगेटिव एक्शन से आपका बचाव बड़ी ही आसानी से हो जाएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 35 डॉट। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे 75% पॉजिटिविटी की है। यहां पे मान सम्मान मिलना, अपने काम के अंदर सफलता प्राप्त करना, अच्छी कमाई होना, जो एक्सपेक्ट करते हैं, यानी कि घर से बाहर निकले थे, आज एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बुधवार का दिन है, काम इतना अच्छे से नहीं जाने वाला, हमें वीकेंड तक का इंतजार करना है, तो ये जो सोच है ये आज पलट सकती है।
जो सोचा ना हो उस तरीके की कमाई होना, उस तरीके से क्लाइंट्स का आना, यह आज के दिन देखा जा सकता है। ऐसे समय में प्रॉपर्टी के अंदर कोई भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप इच्छुक हैं तो आप आगे जरूर बढ़िए। लगातार आने वाले तीन दिन आपके लिए पॉजिटिव सिद्ध होंगे, यानी कि आप मान सकते हैं कि जब तक यहाँ पे कर्क राशि का चंद्रमा नहीं आता, that is up to eleventh of December, वहां तक आपको लगातार पॉजिटिविटी देखने को मिलने वाली है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राइट येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पे फोर्टी परसेंट सपोर्ट की बन रही है, जिसके कारण आज के दिन हेल्थ वाइज प्रॉब्लम्स, कोई ना कोई बीमारी आपको जकड़ सकती है। यहाँ पे बीमारी कोई बड़े रूप में हम बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कोई मौसमी बीमारी हो, बुखार आ जाना हो, अभी जो मौसम बदल रहा है उसके कारण आप उसकी चपेट में आ सकते हैं, ये चीजें कही जाएगी। ऐसे में बेकार के कामों के अंदर आज के दिन आप व्यस्त ज्यादा नजर आएंगे। इसके कारण आप ये भी कहेंगे कि जो आपको आज प्रॉफिट्स मिल सकते थे, जो अच्छी कमाई हो सकती थी, जो काम आप अपने सही तरीके से पूरे कर सकते थे, उससे आप वंचित रह जाएंगे। आज शुभ रंग आपके लिए रहेगा पर्पल कलर। पर्पल कलर का कुछ भी आप इस्तेमाल करें पर कीजिएगा जरूर, ताकि आपका लक फैक्टर जो है वो बेहतर होता नजर इस समय में आए। शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं तुला राशि की। एट्थ हाउस का चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए बन जाती है सेवेंटी परसेंट सपोर्ट की। एट्थ हाउस का चंद्रमा जहां तनाव देने का काम करेगा आज ससुराल पक्ष से भी और वहीं ऑफिस में भी, दोनों ही तरफ टेंशन ज्यादा देखने को मिलेगी, स्ट्रेस ज्यादा बढ़ता नजर आएगा। चाहे एक फोन कॉल ही हो गया बॉस की तरफ से कि आपसे मिलना है, ये क्या काम किया है मुझे समझना है, इतना सी कुछ हो जाए तो आपका पूरा सिस्टम ये कह सकता हूं कि अचानक से हिल जाएगा। आप घबरा ज्यादा जाएंगे कि होने क्या वाला है, चाहे सही हो या गलत, वो बातें बाद में होंगी, पर अभी के लिए एक बार तो आपको स्ट्रेस में डाल दिया जा सकता है, इससे आपको बचना है। ऐसे समय में खास तौर पे कोई भी इंसान हाई ब्लड प्रेशर का मरीज है, हार्ट पेशेंट है, उसको सबसे ज्यादा यहां पे संभल करके रहने की जरूरत है। आज के दिन चाहे घर परिवार वालों का साथ चाहे क्यों ना मिले, पर दोस्तों का साथ, कलीग्स का साथ ये आज के दिन ज्यादा मिलेगा। कोई भी परेशानी इन लोगों के साथ में शेयर करने पे उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। कोई ना कोई बाहर निकलने का रास्ता ये लोग आपके लिए जरूर लेकर के आएंगे। ऐसे में शुभ रंग आज के दिन रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में अट्ठाईस डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन सेवेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिविटी की है। जीवन साथी के साथ में काफी ज्यादा अच्छी ट्यूनिंग, घर परिवार का साथ, वहीं पे अच्छी कमाई आज के दिन आपके दिन को हाईलाइट करने का काम करेंगी, यादगार बनाने का काम करेंगी। ओवरऑल सेटिस्फैक्शन जिसे कहा जाता है, चाहे आप अपनी शादीशुदा जिंदगी में कहें, अपने परिवार के अंदर कहें, अपने समाज में मान प्रतिष्ठा कहें, ये सभी चीजें आपको प्राप्त होंगी। बस बात इतनी सी है, थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत है। आज रह रह करके कुछ समस्याओं का सामना आज के दिन करना पड़ेगा। कहा जाता है ना कि हर अच्छी चीज इतनी आसानी से हासिल नहीं होती। वही चीज आज के दिन आपके साथ में होगी कि थोड़ी मेहनत, थोड़ा तड़पना अभी पड़ेगा आपको, और उसके बाद में ही आपको आपकी सफलता जरूर मिलेगी। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं धनु राशि की। सिक्स हाउस का चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिविटी की बनती है। सिक्स हाउस का चंद्रमा जहां रिकवरी के लिए जाना जाता है, आज के दिन ये कहूंगा कि हार्ट प्रॉब्लम से, ब्लड प्रॉब्लम से आज के दिन छुटकारा मिल सकता है, रिकवरी हो सकती है। यंगस्टर्स के लिए भी आज के दिन ये कहेंगे कि अगर किसी के साथ में विवाद हो गया, चाहे किसी सीनियर के साथ में हो गया है, अपने ही किसी बैचमेट के साथ में कोई परेशानी आप देख रहे हैं, तो आज के दिन जाकर के उस चीज़ को, उस प्रॉब्लम को फेस करना, उस इंसान को फेस करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर सिद्ध होगा। जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग है उससे यहाँ पे छुटकारा मिलेगा। चाहे किसी व्यवसायी की बात करें, व्यापारी की बात करें, नौकरी करने वाले की बात करें, उनके लिए भी यही कहूंगा कि जो भी समस्याएं हैं बैठ करके सुलझाने से आज के दिन सुलझ पाएंगी। बड़ी ही आसानी से आप हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज के दिन सामने लेके आएंगे। आपको अप्रिशिएट भी किया जाएगा। वहीं पे आज के दिन आप प्रॉफिट्स हर किसी के लिए कमाते हुए नजर आएंगे। ये भी कहूंगा कि आपके सुझाव भर से सामने वाला इंसान भी प्रॉफिट कमा ले तो आपको हीरो बना देगा आपकी नजरों में। यही चीज आज के दिन देखने को मिलने वाली है। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में अट्ठाईस डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए बन जाती है सिक्सटी सेवन परसेंट सपोर्ट की। फिफ्थ हाउस का चंद्रमा साधक तारा के साथ में पॉजिटिविटी को एम्पलीफाई करेगा, नेगेटिविटी को नहीं, पर फिर भी सपोर्टिंग फैक्टर ही रहेगा, क्योंकि नेगेटिविटी फिर भी फेस करनी है। नेगेटिविटी आपको फेस करनी पड़ेगी सबसे पहले अपनी हेल्थ में, दूसरी यात्राओं में, और तीसरी लोगों के सपोर्ट में। पर यहां पे बेहतर क्या होगा, अपने संतान के द्वारा आज के दिन सुख आप प्राप्त करेंगे। उनके किसी अचीवमेंट से आप बहुत ही ज्यादा गौरवान्वित होंगे। आज कमाई के जो साधन हैं नए खोजने में आप सफल होंगे। इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी अच्छी आएगी, पर इन्वेस्टमेंट करने से अभी थोड़ा रुकना है। यानी कि जब मिथुन राशि का चंद्रमा आएगा, that is on eighth of December, तब तक के लिए थोड़ा होल्ड ऑफ करने की जरूरत है। पहले समझिए, परखिए, रिव्यू देखिए, उसके बाद में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आगे आप एट्थ को बढ़ेंगे। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर।
अब बात करते हैं कुंभ राशि की। फोर्थ हाउस का चंद्रमा है, साधक तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 67% सपोर्ट की बनती है, पर फोर्थ हाउस का चंद्रमा है जहां गुस्सा दिलाने का काम करेगा, हार्ट प्रॉब्लम देने का काम करेगा, ब्लड से रिलेटेड समस्याएं देगा, कहीं ना कहीं पे चोटिल करने का काम करेगा। वहीं आज घर परिवार के अंदर जो सीनियर्स हैं, जो फैमिली हेड हैं, उनके साथ में कलेश की सिचुएशन भी पैदा करेगा। ओवरऑल दिन फोर्थ हाउस के चंद्रमा के कारण यह कहेंगे कि दिन स्ट्रगल से ज्यादा भरा हुआ है। ना ही खुद से खुश है, ना ही आसपास वाले लोगों से खुश है, ना अपने काम से खुश है, ना ही रिजल्ट से खुश है। ऐसे समय में अक्सर देखा गया है इंसान गिव अप वाली सिचुएशन में आता है कि मेरे बस में नहीं है, अब मैं छोड़ रहा हूं। तो ऐसे में एक छोटा सा सुझाव दूंगा, जब ऐसी समस्याएं इतनी ज्यादा गंभीर रूप से दिखें तब एक नॉर्मल सा काम करना है, समस्या से थोड़ा दूर हो जाइए। यानी कि काम में समस्या आ रही है, थोड़ी देर के लिए बाहर निकल जाइए, रिफ्रेश होकर के वापस आइए, नए पॉइंट ऑफ व्यू के साथ में आएंगे। जब समस्या सीधे तौर पे हल नहीं होती तो उसके लिए लोगों का सपोर्ट चाहिए होता है, लोगों का साथ चाहिए होता है। एक की जगह 3 से 4 दिमागों का साथ जब मिलता है तो ब्रेनस्टॉर्मिंग के कारण उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सामने आ पाता है। यही चीज आज के दिन आपको भी ट्राई करने की जरूरत है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पे 80% पॉजिटिव बनती है। थर्ड हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट्स के लिए बहुत शुभ माना जाता है, वहीं पे फाइनेंशियल गेन देने का काम करता है, अच्छी कमाई भी होगी और इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज, चाहे लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग में इन्वेस्टमेंट करना है, कोई शेयर या कमोडिटी में आपको इन्वेस्टमेंट करना है, कोई दोस्त आपसे रुपए मांग रहा है जिसके वापस बदले में आपको कोई ना कोई चीज प्रदान करेगा, या तो फिर वापस इंटरेस्ट के साथ में आपको पेमेंट करने वाला है, तो ये भी आपकी लाभकारी सिचुएशन जरूर उत्पन्न करेगा। अच्छी सफलता भी प्राप्त होगी। ओवरऑल दिन काफी ज्यादा अचीवमेंट से भरा है, अच्छी ग्रोथ से भरा है। हेल्थ वाइज भी रिकवरी होगी ऐसे समय में, और अच्छे लोगों का साथ आपको, आपके मन को और आपके परिवार को सबको खुश करेगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ऑफ वाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 7। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की, यानी कि लाइफस्टाइल सीरीज में एपिसोड नंबर 2, सुबह शाम दीपक जलाने की परंपरा क्यों है, फायदा क्या है? क्योंकि अक्सर आज के समय में कोई भी चीज किसी को भी बताइए, इंसान यही पूछता है फायदा क्या है इससे मेरा। सनातन धर्म में देवी देवताओं की पूजा में आरती का महत्वपूर्ण स्थान है।
आरती में ईश्वर का गुणगान करते हैं और आराधना करते हैं कि हमारे पापों के लिए हमें क्षमा करें। इससे हमारे मन को शांति और सुकून का आभास होता है और हर रोज घर में दीपक जलाने से वास्तु दोष भी खत्म होता है। अगर आप दीपक प्रज्वलित करते हैं, प्रज्वलित करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। घर में सुख और शांति और आर्थिक समृद्धि भी आएगी, साथ ही देवी देवताओं का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। वहीं अगर दीपक प्रज्वलित करते समय कुछ चीजों का ध्यान ना रखा जाए तो घर से सुख शांति गुम हो जाती है, आर्थिक नुकसान देखना पड़ता है। वहीं आपके परिवार के अंदर कलेश की अवस्था देखने को मिलती है। ऐसे में जब दीपक प्रज्वलित किया जाता है तो क्या ऐसी चीजें हैं जिन्हें अशुभ माना जाता है? धार्मिक कार्यों में खंडित दीपक का प्रयोग करना सही नहीं माना गया है। पूजा करते समय साफ और सही दीपक का प्रयोग ना करना यह मना किया गया है। धार्मिक कार्यों में खंडित दीपक अशुभ माने जाते हैं और जल्दी लाभ चाहिए हो तो पूजा करते समय आपको कभी भी खराब दीपक, टूटे हुए दीपक, टेढ़े हुए हुए दीपक, जो दीपक साफ नहीं है उनका उपयोग नहीं करना चाहिए। अब यहीं पे क्या चीजों को शुभ माना जाता है? अगर आप घी का दीपक जलाते हैं तो सफेद रुई का प्रयोग करें। वहीं तेल का दीपक जलाते हैं तो लाल धागे का आप बाती बनाइए और उसे उपयोग कीजिए। इस तरह दीपक जलाना धार्मिक कार्यों में शुभ माना जाता है। अब घर में सुख शांति चाहिए तो वास्तुशास्त्र के अनुसार हर रोज सुबह शाम दीपक जलाने से घर में पॉजिटिव एनर्जी का फ्लो बढ़ता है और नेगेटिव एनर्जी जो है वो घर से बाहर जाती है। साथ ही इससे घर में सुख और शांति और समृद्धि बनी रहती है। अब यहां पे कई लोग पूछेंगे कि आपने बताया है कि हर रोज दीपक जलाने से क्या फायदा है, तो हर रोज दीपक जलाने का शाम के वक्त घर के मेन डोर पर, यानी कि जो आपकी घर की चौखट है उसके बाहर की तरफ अगर आप दीपक प्रज्वलित करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। पर यहां पे ध्यान रहे कि दीपक को जमीन पर ना रख करके किसी चावल या तो फिर किसी दूसरी चीज पर आपको रखना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधित समस्या भी अगर आपको हो रही है तो इसको दूर करने के लिए पीने के पानी के बर्तन के पास, यानी कि जिसे हम मारवाड़ी में पिनियारा बोलते हैं, जहां पे मटकी रखी जाती है, अगर आप भी अपने घर में मटकी रखते हैं, अगर मटकी नहीं रखते हैं, आरओ या वाटर प्योरीफायर आपने कुछ रखा है, तो उसके पास में एक जगह बनाइए जहां पे हर शाम को आप दीपक प्रज्वलित करें। तो इससे घर में धन की वृद्धि के साथ में स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं आपकी दूर होंगी। साथ ही यहां पे एक चीज का ध्यान रखना है कि कभी भी एक दीपक से दूसरे दीपक को नहीं जलाया जाता।
दीपक को हमेशा अलग-अलग ही रख करके प्रज्वलित करना चाहिए, चाहे वो पूजा के समय हो या फिर कोई भी और समय। अब घी के दीपक को हमेशा अपने लेफ्ट हैंड साइड में आपको प्रज्वलित करना चाहिए। वहीं पे तेल का अगर दीपक है तो राइट हैंड साइड में आपको प्रज्वलित करना है। दीपक अगर बुझ जाता है पूजा करते समय तो भगवान से भूल के लिए क्षमा याचना मांगते हुए आपको फिर से प्रज्वलित दूसरा दीपक करना चाहिए। उसी दीपक को फिर से प्रज्वलित नहीं किया जाता। अक्सर कई लोग यही प्रॉब्लम करते हैं, ये मिस्टेक करते हैं कि आपने एक दीपक सामने प्रज्वलित किया, बुझ गया, हवा चल रही थी, कोई ना कोई कारण, किसी भी कारण वो बुझ गया है, तो वापस उसमें घी भी है, अब बाती भी है, तो उसके बाद में चेंज क्यों करना, वापस उसको ही प्रज्वलित कर देते हैं। ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। उस दीपक को फिर से साफ कीजिए या दूसरा साफ दीपक लेकर के उसके अंदर अब बाती डाल के उसको प्रज्वलित करना चाहिए। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।